पार्वती के लाडली शिव जी के प्यारे, लड्डू खा के जो मूषक सवार है, वो है गणेश देवा हमारे। इसी के साथ आप सभी को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएँ। गणेश चतुर्थी का पावन पर्व इस साल 19 सितंबर 2023 मंगलवार को मनाया जाएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन श्री गणेश का जन्म हुआ था। भगवान गणेश बुद्धि, समृद्धि और सौभाग्य के देवता है। मान्यता है कि इस दिन गणपति बप्पा की पूजा अर्चना करने से मनोकामनाएँ पूरी होती है और कोई भी पूजा या मांगलिक कार्य उनकी आराधना के बिना पूरा नहीं होता। मगर क्यों मनाई जाती है गणेश चतुर्थी? आइए जानते हैं।
गणेश चतुर्थी इसलिए मनाई जाती है क्योंकि पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन माता पार्वती के पुत्र गणेश जी का जन्म हुआ था। गणेश चतुर्थी का त्यौहार भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। गणेश चतुर्थी क्यों मनाई जाती है इसको लेकर कई मान्यता है, जैसे कि भाद्रपद मास की चतुर्थी को ही गणेश जी ने महाभारत को लिखना शुरू किया था। ऐसा भी माना जाता है कि इस दिन ही शिव जी ने गणेश जी को पुनर्जीवित किया था। आपने कहानियों में देखा होगा कि शिव जी ने गुस्से में गणेश जी का सर धड़ से अलग कर दिया था। इसके बाद माता पार्वती की नाराजगी को दूर करने के लिए शिव जी ने गणेश जी को हाथी का मस्तक लगाकर जीवन दान दिया था। इसलिए भी इस दिन हम गणेश चतुर्थी मनाते हैं। इस साल गणेश महोत्सव 19 सितंबर से शुरू हो रहा है और 28 सितंबर को इसका समापन होगा। गणपति बप्पा 10 दिनों तक अपने भक्तों के बीच विराजमान रहते हैं। भक्त गणपति को प्रसन्न करने के लिए पूरी भक्ति भाव से पूजा अर्चना करते हैं और तरह तरह के स्वादिष्ट भोग लगाते हैं।